हेप्पी है एक बस नाम ही गुंज रहा है हेलो फ्रेंट्स मैं आपका अपना दोस्ट डॉक्टर ईश्कमार हंडा आईरवेधिक ड्वाइजर हैप्पी हाथ इंडिया से फ्रेंट्स आज मैं आपको जिस टॉपिक या जिस प्रड़क्ट के बारे में नौलेज देने आया हूँ वो हेप्पी हाथ इंडिया का बहुत ही यूनीक प्रड़क्ट है जिसका नाम है मल्टी बिटामिन एंड मिंडरल सिरप दोस्तो कमजोरी आजकल हर किसी को किसी ना किसे लेवल पर महसूस होती है तो हमने एक उसकी अचू कौशदीन बनाई है जो कि अगर बिमार है तो तो इसका सेवन करे ही करे अगर वो बिमार नहीं भी है और हश्ट और पुष्ट रहना चाहता है जिसको हम कहते हैं भागने वाली स्थी में रहना चाहता है उसके लिए एक जैम और यूनीक प्रड़क्ट हमने डवलप किया है जिसमें की जो सौल्ट से हमने उस त्रीके से समावेश किया है कि कोई भी इंसान किसी वे आईयो में इसको कभी भी इस्तेमाल कर सकता है फ्रेंट्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि एचा जाए कि ये प्रड़क्ट वाकी सबसी यूनीक क्यों है फ्रेंट्स इसमें सारे मल्टी नूट्रिशनल मिनरल्स है और विटामिन्स है तांके कोई भी विटामिन आपके श्रीर में कम न रह जाए हमेर उस चीज की आपक मेगनीशिम सलफेड एक बहुत अच्छा एलकलॉइड है हमारे शिरीर के लिए जो कि हमारे बलड प्रेशर के सतर को ठीक रेगुलेट करता है नॉर्मल रगता है अगर किसी का कम है तो उसको उसके नॉर्मल लेवर पर ले आता है जैसे औरते हैं बहुत समस्या होती है कि मे मेगनीशिम हमारे शिरीर का बहुत एक मुले आंग है कि दूसरा है frand is protein isase हेडि ट्रोड परसेंट हैं वातावरं के जो सब्जी है जिस तरीके से बनाई जा रही है तो न्यूट्रिशन कहीं ना कहीं हर चीज में अपनी पकड छोड़ता जा रहा है तो हमें जरूरत है कि कुछ ऐसे सप्लिमेंट्स हम अपने लाइफ में रेगुलरी अडिमिस्टर करें जिससे हमेशा लिए निरोग रह सकते हैं फिर इसमें जो प्रूटीन है और कि हर एज में प्रूटीन्स की रिक्वार्मेंट होती है तो आप इसको अराम से ले सकते हैं अगला है मैंगनीशियम सल्फिक दोस्तों ये एक ऐसा प्रूट्ट है जो कि किड्नी में लीवर में ब्रेन में सब को ताकत परदान करता है और हड्यों की वस्बूत्ती का कारक है इवन तक कि घुटनों की सूजन को भी ये कम करने के लिए बहुत अच्छी बहुमूले और लाइसन हमारी भूख को बढ़ाता है ये एक ऐसा करें नायसिन विटामीन विटामिन B6 को कहते है ये कि हमारी नसों को चलाने के लिए कारक है और हमारे रोज मारा की जिन्दगी के लिए एक बवमूले करनी चाहिए जो कि हम अपनी जिन्दगी में regularly administered करते रहना चाहिए उसके बाद है दोस्तो फैरिक ammonium citrate ये एक बंडार है जिसको हम लोग iron कहते हैं iron खून बनाने वाला ये अच्छा source है तो ये खून बनाने वाले करन हैं जिसको हम iron कहते हैं उसकी जो आपकी शिरीर के जरूरत है उसको परिपूरन मातरा से पूरन करने के लिए सहाइक है इसका जो अगला ingredient है वो है zinc sulfate दोस्तो zinc यशक जिसको कहते हैं ये बहुत जरूरी अलकलॉइड है हमारे शिरीर के लिए ये हमारे शिरीर की healing जिसको कहते है जखों का भरना हमारी नसों को ताकत हमारी मास पेशों को मजबूती इन सब के लिए कारक है उससे अगला है पारिडॉक्सिन हाइडोट्लोराइड ये विटामिन B3 की एक किसम है ये बहुत बढ़िया तरीके से आपके शिरीर की नसों को मास पेशों को और आंकों को ताकत परदान करता है इन सब का आपके शिरीर में बड़ी ही एक सायक रूप से उसको ताकत देने का बन परदान करने का योगदान है तो मैं आपको रेकमेंट करता हूँ कि अगर आपकी आयू 15 साल से नीचे है तो 1 चमय दिन में 3 बार 15 से अगर आपकी आयू जादा है तो आप इसका 2 चमय सुभा शाम या 2 चमय दिन में 3 बार एज़ को ले सकते है और खाने के बाद लेए खाने के बीच लेए इसका इससे कोई दिक्कत नहीं है हर इंसान किसी भी एज़ में इसको ले सकता है जैसे हमने आपको गाइड किया यह हर घर की जरुरत है हर बंदे की जरुरत है और आप इस पॉड़क्ट के बारे में फिर भी कोई जानकारी हमारे से लेना चाहते है हमें खुशी होगी आप हमारी हेल्ट में नंबर पे फोन करके मेरे से बात कर सकते हैं दोस्तों है जैजे का यह बहुत ही ज्यादा यूनिक प्रड़क्ट है जो कि आपके लिए हम लोगों ने मार्केट में लाँच किया है ताके हर इनसान एक निरोगयता बरी जिन्दी की जी सके अगर उसको रोग कोई लग गया है तो अटलीस उसको कमजोरी का एसास ना हो हमारा मिशन यही है कि हम हर घर तक आयोवेग पहुंचाएं और हर बंदे को निरोगयता परदान करें